किशी को अमुन्तुन करके निमुन्तित करके उसको बेजज़त करना है अपको शुभा नहीं देता है अज़े शिर्णाम या भारत माता किज़ा इस देश में अगर गाली है तो फिर उन्हें सोचना चाहिए कि किस देश में रहना हुए अरे सीता जी से अलग राम हो सकते हैं क्या जैसिया राम का नारा क्यों नहीं लगाते हैं अरे से बीजेट यह लोग अभी इंसर्ट उन्होंने भगवान राम का किया है हिंदू धर्म का संस्कूति का किया है अगर राम बोलने से आप चूकेंगी तो आपका जैस्री राम हो जाएगा मैं तो आबारी हूँ अधान मुंत्री जी का काल्चरल मिनिश्की का कि आप लोगों ने खलकाता में पोग्राम बनाये हैं लेकिन किशी को अमुंत्रों करके निमौंतित करके उसको बेज़ ज़क कर रहा है आपको सोबा नहीं देता है जैस्री राम का नारा सुनकर पीम के मंच से दीदी के घुस्से की ज्वाला जो भड़की तो सियासत सुलगने लगी बीजेपी ने पूछा जैस्री राम के नाम से क्यूं होता है मंता का अपमान बहुत शर्म की बात है कि एक ऐसा मंच नेताजी सुवाशन बहुस का मंच उनके 125 विजन शताबदी का मंच जहां प्रधान मंतरी हो वहाँ पर इस प्रकार राजनितिक हंड़ा अपना कर और अपना मैं कहता हूँ राजनितिक उल्लू सिधा करना जह शर्राम के नारे पर दीदी की नाराजगी है तो बीजेपी के सवाल है दूसरी और त्रिडमूल कॉंग्रेस का बवाल है मुखämäं मंतरी के इस्टैब कोड़ा वेन पूसटे में लिड़ार देखि ये तो होना झालियो था इसरोगन दे दिया तो तो यह पी नहीं होना चाहिए था और यह इग्णोर करना चाहिस नेथा नहीं है इसब इंग्नॉर करना चाहिए और एक मुखमंतरी गरिमा है पर उस और अब बंगाल की चुनावी सियासत के भी केंद्र में है नेता जी को याद करने वाले कारिकरम में अचानक जब जैश्राम के नारे लगने लगे तो सूबे की मुक्षिमंत्री का हुस्सा सात्वे आश्मान पर पहुँच गया अब देखिए राम के नाम पर घमासान शुरू हुआ तो बात कहां से कहां पहुंच गई वीजेपी श्री राम का अपमान बता रही है तो कॉंग्रेस नारे पर सवाल खड़े कर रही है अब इंसर्ट उन्होंने भगवान राम का किया है हिंदु धर्म का संस्कूरूति का किया है भर शान बैटी तो क्या हो भगवान स्री राम का और राम मंदिर का विरोत कर रहे हैं क्या पठ्टता ममता जी ने करनी होगी मेरी आपत्ती बात की है कि सीता जी को छोड़ देते हैं लोग अरे सीता जी से अलग राम हो सकते हैं क्या जैसिया राम का नारा क्यों नहीं लगाते हैं रस्स बीजेपी लोग कम से कम मोदी जी ने आयोध्या में तो जैसिया राम का नारा दिया था तो मेरी सबसे बड़ी आपत्ती है नारा जैसिया राम होना चाहिए जैसिया राम नहीं होना चाहिए दीदी के घुसे पर सियासत ऐसी की मध्यप्रदेश के प्रोटेव स्पीकर ने ममता बेनर जी को रामायर भेज कर पढ़ने की सलाह दे डाली मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं मर्यादा पुरसोतम राम की ये किताब संबीधानिक बाबा साव अंबेट करके संबीधान में रचित लिखित राम जो देश के संबीधानिक पुरुश भी है उनकी एक किताब राम चरित मानश ममता दीधी को भेज रहा हूँ उम्मीद करता हूँ दीधी इसको पढ़ेंगी और सब के शुक दुख की चिंता करेंगी और जैशी राम फक्र और गर्व के साथ बोलेंगी शनिवार को विक्टोरिया हॉल के कारिक्रम में जो कुछ हुआ उसका अंदाजा बीजेपी को शायद नहीं रहा होगा लेकिन बंगाल की सत्ता परकाविज होने की कोशिश कर रही बीजेपी को दीधी के घुसे ने एक धारधार हत्यार थमा दिया है आचिताक बूरू